महाराष्ट्र सियासी संकट पर सुप्रीम सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की पीठ ने की सुनवाई। पाँच जजों की पीठ ने फैसला सुरक्षित रखा। सुप्रीम कोर्ट में शिवसेना बनाम शिवसेना की लड़ाई के लिए आज अहम दिन था। महाराष्ट्र सियासी संकट का हल लेकिन आज भी नहीं निकला। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे की ओर से दाखिल की गई याचिका पर पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने सुनवाई पूरी करते हुए अपने फैसले को सुरक्षित रखा है। याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में पाँच जजों वाली संविधान पीठ में CJI DY Chandrachud, justice Mukesh R Shah, justice Krishna Murari, justice Hima Kohli और जस्टिस पी एस नरसिम्हा शामिल हैं। इस पीठ ने मामले में नौ दिन तक सुनवाई की। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने उद्धव ठाकरे गुट, शिंदे गुट और राज्यपाल की दलीलें सुनी। कोर्ट में उद्धव ठाकरे के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने अदालत में पक्ष रखते हुए लोकतंत्र का हवाला दिया। सीजेआई चंद्रचूड़ ने इस पर सवाल किया कि क्या आप फिर से उद्धव ठाकरे सरकार को बहाल करने की मांग कैसे कर सकते हैं। मामले में जस्टिस एम आर शाह ने कहा कि कोर्ट विश्वास मत का सामना नहीं करने वाली सरकार को फिर कैसे बहाल कर सकती है। इसके जवाब में उद्धव ठाकरे के अधिवक्ता सिंघवी ने कहा कि राज्यपाल ने गैरकानूनी तरीके से फ्लोर टेस्ट बुलाया था। उन्होंने दावा किया कि आज भी महाराष्ट्र में गैरकानूनी सरकार चल रही है। आपको बता दें कि 29 जून 2022 को महाराष्ट्र का सियासी संकट चरम पर पहुँच गया था, जब शीर्ष अदालत ने ठाकरे के नेतृत्व वाली 31 महीने पुरानी एमवीए सरकार का बहुमत परीक्षण कराने के राज्यपाल के निर्देश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना भाजपा सरकार बनी थी। इससे पहले बुधवार को इस मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने राज्यपाल की भूमिका पर सवाल उठाए थे। पाँच जजों की संवैधानिक पीठ ने कहा कि राज्यपाल को इस क्षेत्र में प्रवेश नहीं करना चाहिए जहाँ उनकी कार्रवाई से एक विशेष परिणाम निकलेगा। सवाल यह है कि राज्यपाल ने किस आधार पर पहले से यह अंदाजा लगा लिया कि आगे क्या होने वाला है। कोर्ट ने पूछा कि क्या राज्यपाल के पास फ्लोर टेस्ट बुलाने के लिए पर्याप्त आधार था। सरकार को गिराने में राज्यपाल स्वेच्छा से सहयोगी नहीं हो सकते। लोकतंत्र में ये एक दुखद तस्वीर है। सुरक्षा के लिए खतरा विश्वास मत का आधार नहीं हो सकता। CJI DY Chandrachud ने राज्यपाल से कहा कि उन्हें इस तरह विश्वास मत नहीं बुलाना चाहिए था। उनको खुद ये पूछना चाहिए था कि तीन साल की सुखद शादी के बाद अब क्या हुआ। इस खबर में भी इतना ही। आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।